नॉन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स आप एंटर्टेन्मेंट्ग्टेन्मेंट्ड़्टेन्मेंट्स रखर्णादान सब्सक्ट करें लुटे लिए में घाव इंँटानी नोगागाए वियो कि ऑटकर थी हुआड़ान। करे लुटेंसे लोगाए में लुटा की घा पी ओी थेल c sigui हुआ душ तयो गजा आवारा आवारती लोड़ान लता ईजहाए는 लोगाई मेर के दो चुक IRA副 services हुई उसने मुह खोला नहीं साब जब तक मुह न खोले उसे जिन्दा रखना है चला जी साब कर दो तक मुह खोला बताशब झाला जाखना है । तक वघए अन्या करेंट गारें लाओेंस कि नहीं साव्पराई साव्पराश्ण है क्या वा उबसे ख्रॉक्ड़री टारेंस क्या गा तक मुह खोला है मेरा नाम है सूरिया सबका सपना होता है अपनी लाइफ में कुछ गर दिखाने का वजह ही मेरा भी एक सपना था पुलिस बनने का एक जल्दी बताओ तुम में से इसका जमेटरी बॉक्स किसने चुराया है वरना बाद में बहुत मार पड़ेगी जल्दी बताओ इसका बॉक्स तुमने चुराया मैं ने नहीं चुराया तो तुमने हाथ के उठाया मैं चूर का पता लगा सकता हूँ टीचर रहा चौर दुबारा चौरी करेगा तुम ही केसे पता चला कि इसी ने चौरी की है मेरे पापा कहते थे जो गल्ति करता है उसके आखों में डर होता है तुम बड़े होकर जरूर्ट पुलिस वाले बनोगे सर अरे शंभुनाजी आप यहां सर बच्चे को स्कूल छोड़ने जा रहा था सर किसका बेटा है अपने प्रभाकर जी का बेटा है अच्छी बात है मैं उसी तरफ जा रहा हूँ आपको ड्रॉप कर देता हूँ ठीक है सर किस क्लास में पढ़ते हो बेटा है फूर्ट इसी तरह ये कहकर कि तुम पुलिस बनोगे जरूर बनोगे मेरा साथ दे दे थे और मैंने भी पुलिस बनने के ठान ली थी क्योंकि मेरे पापा भी पुलिस वाले थे किसी की भी लाइफ में दो चीज़े बहुत इंपॉर्टन्ट होती है क्या सही है और क्या घलत उसका फैसला करके चलना पर मेरे लाइफ में पुलिस बनने का फैसला करना सही भी था और घलत भी मेरा काम हो जाना चाहिए भूलना मत ओके नमस्ते सर अमारे एरिया में गणिशोथ सब्सक्राइब साथ में हमने आपका सम्मान भी रखा है सेर आर्किष्ट्रा कभी बहुत बढ़िया इंदिजाम है आप आएगा सब्सक्राइब अरे मुरली जी नमस्ते से वारिश में आप यहां कैसे मेरी बेटी को किसी ने किड्नाप कर लिया है सर ओ तो क्या आपने पुलिस कंप्लेंट नहीं की नहीं की सर क्या मुरली जी उखार हो तो डॉक्टर के पास जाते हैं मैकेनिक के पास नहीं आप पहले पुलिस में कंप् मेरे लेको ब lei कर चाहिए कीश कर जो भी करना है वह कर ले में डरने वाला नहीं हूँ , पिता जी की अंदे नहीं भी करते हैं तुझे बेकार कर रही होगत वह पुलीश टेशन जाना हम जैसे शरीफों का काटो गोली मरो बस और आप लड़की डुणवाने के लिए हमारे पास आए हैं आप करेट हमें जमेगा नहीं जाहिए सर जाहिए नहीं सर भगवान के लिए कुछ सोच समझ कर आप भी एक बार बोला तो समझ में आता क्या जाओ पुलिस में जाके कंप्लेंट करो चलना भाई मेरी बात नहीं मानी उसने पुलिस स्टेशन कोट के चैरी के चकर लगा लगा कर सारे पैसे खतम कर दिये उसने जब कुछ नहीं हुआ तो आखिर में जहर खा कर अपनी जान दे दी ठीक है ठीक है हम है ना चिंता मत कीजिए देखिये साहब यहाँ पार्टी के लिए अच्छे कंडिडेट्स दोड़ना मुश्किल है तो ऐसे में हम आपकी बेटी को कहां से दोड़न कर लाएंगे बताईए समय खराब है साहब सबसे पहले कंप्लेंड लिखवाईए कानून पुलिस विवस्था सन्विधान ये सब हमारे लिए ही है आप बिलकुल मत डरिये वो एक्षन नहीं लेंगे तो हम आपके साथ हैं देखो तुम ऐसे जिद करोगी तो मैं पुलिस को बलालू नहीं देखो अगर दुबारा तुमने इस घर में पुलिस वुलिस का नाम भी ल अदा है सर ये से अजिद्ण आपकर देखो कि अजय क्शोड़ गरिंगे सब्सक्राइबू अरे सब्सक्राइब, मुझे भाव कर दिख डिख अए सूरम अरे सब्सक्राइब, सुपट लिखवानी थे, मुझे, तू आजाना बता ये मार कोजरा पीच्छेसां मेरे बेटी किड्वनेप हो गई है कित ना उमर है 20 साल की है सर तो गया केसे क्या 303 दान बटेस्थी डाउन हो गई है जड़ा चार्जर तुदे ना अभी लाए सर भाता मता हूं मैं कब से बोले जा रहा हूं कि मेरे बेटी कि Изब्टेस आठाइप हो अहां लड़की खुबसूरत है ना अरे इसलिए तो किट्नेप किया होगा इसको किट्नेप की गई है या बारिश में किसी के साथ गुलचरे उड़ाने गई है क्या बोलते हो चट अप सबान समाल करके बात कीजिए नेरी बेटी ऐसी नहीं है आप चुप रहे है यहां पुलिस टेशन में आपके जैसे माब आपके बहुत डायलोग सुनते हैं हमें मत सिखाइए लड़कियां आपने किसी आशिक के साथ भाग जाती हैं और आप लोग आकर उसके किट्नेप होने की कंप्लेन लिखवाते हैं और हम लोग पागलों की तरह टॉर्स लेकर उन्हें ढूंडने निकल जाते हैं हमें क्या आपने सिक्रेटी गाट समझ कर रखा है पुलिस हैं सूपर सर क्या रहे बहुत सूपर डायलोग मारा है इसको बहुत चर्वी चड़ गई है उतारो इसकी चर्वी पुलिस कर बहुत YOU ए है लोगी मोचिक का चे काCा इसworks उह भी ए लोग में लर कितान लुघ चाब पुलिस ए हम हम आरो ठहुत लिए ए प्ड़ँ क्धड़ 5 इन हम सातर ये उतार किता आ रह दोलोगा, आप दोलोगा, आप ये नह grappa highly नाख दोलोगा, दोलोगा, आप दोलोगा, आप को अए साने उना़े भीगर, पक सातर लोलम उनाराथ 156 00. कर दो के दो को नो को भाला है कर दो स्क्राहिए कर दो ताइसन मैं मारूंगा तो सर फूट जाएगा चल बाद ओय बेहन से मिलोगे तो लाखी और मिठाई मिलेगी मंदिर में जाओगे तो पंडित से प्रसाद पाओगे धर्माथमा के पास जाओगे तो धर्म का उपधेश मिलेगा पर टाइसन के सामने आओगे तो मार, मार ही मार खाओगे याद रखना वाद झाल हुआ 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 अटाँ टाँ Kiss आपकर दोखने टाँ मामंपकर टेमान है कर लोल और में तेंड़ पर शोर उना वना इसमा धर अटो, इन्हें इनके घर तक छूड़े दुर की तक तक छोड़े अब दिल हो गया ये तेरा अब दिल हो गया ये तेरा क्या करूँ ना पता क्या हुआ जानो ना तो हो ये क्या हुआ ये मुझे को नहीं है पता अब दिल हो गया ये तेरा अब दिल हो गया ये तेरा तेरा । जब से देखा मैंने तुझे का तू मेरे दिल का राजा बन गया तू बन गई मेरे दिल की राणी मैं तेरे दिल का राजा बन गया मेरे जन्मों का साथी है तू मेरे जर्म जर्म का तुम साजना मैं ना जानू ये क्या हो गया मुझे को अब दिल हो गया ये तेरा अब दिल हो गया ये तेरा पीत लगा कर मेरे साजन दूर रजाना मुझे से तू सोते जगते तेरे ही सपने ये रब जाने मैं देखू रे अब तू ही तो मेरा साथी है तू ही तो है मेरा पिया अब तू ही तो है मेरी दुनिया साथी रे अब दिल हो गया ये तेरा अब दिल हो गया ये तेरा अब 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 मैंने किसी का खून नहीं किया है मुझ पर कोई केस नहीं है मैं बहुत अच्छा इंसान हो खुद कोट ने मुझे क्लीन चिट दिया है और एक तुम हो कि मैंने रेप किया है मडर किया है कहकर मेरी इमेद खराब कर रहे हो भाई फोटो मेरे बारे में तुमने इतनी डिटेल से खटी कर रखी है मतलब तुमने मुझ पर टी एसडी कर रखी है बस एक साल रुख जा उसके बाद मैं मेले बन जाओंगा भाई थोड़ी देर और हो जाते तो इन फोटोस को ये पेपर में छपवा देता वोई प्रेस वाले मुझे पॉलिटिक्स जॉइन करनी है इसलिए दादा गिरी को मैंने साइड में रखा हुआ है परना पब्लिक वोई प्रेस में किसी से भी नहीं डरता अगर कोई मेरे रास्ते में आया तो मैं उसका रेप कर दूँगा हलो आपके भाई को किसी ने बहुत मार रहा है और वो हॉस्पिटल में भड़ती है आप जल्दी आजए है जलो बे लाइफ में फर्स्ट टाइम मैं इसे बेट पर चुपचा परा हुआ देख रहा हूँ हमारे भाई को क्या हुआ है भाई वो क्या हुआ कि जब अए जया हुआ का रहा हुआ हुआ है जल्दी प्रादटन प्रादटन हमें वो हुआ है भाई लाई जब प्रेंटन है तो तो क्या वहां से नीचे गिर गया पूरी बात तो सुनिये फिर क्या हुआ पैसे निकाल बें पिछको उसने पैसों के लिए मारा उसने नहीं मारा तो फिर क्या हो जल्दी बताना जगी जिन्चक जगी ब्रो आज आपने जो कपड़े पहने हैं जिस लड़की से मैच होंगे वही आज हमारी पार्टी की गेस्ट होगी ठीक है ब्रो वो देखो मिल गई गुरू नाइट पार्टनर फिक लाइफ पार्टनर फिक असाइब्मेन पूरा हो गया हाहा हो गया हो गया है अश्चक जगी जिन्चक जगी आज बरा प्रटन थे तू माँकर केक काट होगी ना तो मुझे बहुत खुशी होगी हाह फिर जिन्चक तुम्हारा बढ़रा केक काटने के लिए मैं क्यों आउँगी kato इत Means में में इते तेबल ज़ो तवर मना मत कर ना अकर तुम्हरा ये फैन कॉछ का इपाइडी जाएड नलो सुपल्ड तुम्हारी असला कहा ना किक एवरी डूंगे नौइ तुम्हारी फैनन नगू कुछा तबषा ना तुम बस तीन दिन इसी तरहे सेम तु सेम कलर की ड्रेस पहन कर आओ और सेम पिंच करो बस उसके बार तुम जहां बोलो के वहां आ जाओंगी अगे चलो यह क्या यार सेम कलर यह चल ना जल इनके मूमत लगोड़ी तु सेम तु सेम हाँ बोलिये भाई अब एक काम तुर कहीं के तुन्हें कौन सा कलर बताया था परपल कलर भाई घर से वही पैन कर निकली थी वो से पिंच कैसा रहा पंच तुमने यही सोचा था ना कि तीन देन तक मेरी ड्रेस का कलर पता करवा कर से पिंच करके मुझे बेवकूफ पना दो के तुम्हारी चाल समझ में आते ही मैं फ्रेंड के गर गई और ड्रेस चेंज कर ली यहां लड़की से पिटकर यहां पड़ा हुआ है नेरी बात तो पूरी उने दो कहानी मत सुला जल्दी बता आगे क्या हुआ तुने हमारे भाई पर हाथ उठाया सच्छी आशी का दिल में दुखाओ कहे देता हूं चुप चाप मेरे साथ चलो जोड़ा बात अशेट अशेट जोड़ा ओफ जोड़ा पर वार किया फिर भाई उने हमामे। चले गया कुमा जोड़ा प्र जोड़ा जानसा अमार देना मेरे भाई को सेम पिंच का आइडिया किस ने दिया मैंने बहुकुप तो पहले तुझे मारना चाहिए उसे नहीं आइडिया देगा आइडिया तितली की तरह उड़ने वाला सुखे पत्वे की तरह पड़ा है तेरे साथ बाकी की मार खानेवले कहा गए वो सरकारी अस्पताल में इलाज करवा रहे हैं काउन है वो यहां काउन ऐसा पैदा हो गया जिसने मेरे भाई पर हाथ उठाने की हिंबत की उससे तो मिलना ही पड़ेगा डूंडो उसे दर गई ना पत्माश कॉले चुट फिर बताती हो चोड़ना अरे समीता तुम कब आई बेटा बस अभी हाई आंटी सॉरी बेटी तुम्हें इसने डरा दिया ना इस सोगे आंटी मैंने सॉरी कहा और उसने ओकी कहा यह तो रोस की बात है यह तुम्हारी बोडी गार्ड से क क्यों कहना चाहिए उस दिन उस भले इंसान ने तुम्हें वक्त पर नहीं बचाया होता तो पता नहीं हमारा क्या होता कुछ पता चला बेटी वो लड़का कौन है आंटी इसने हर जगह उस लड़के को ढूंडने की कोशिश की सबसे उसके बारे में पूछा एस बूगल व मात्र देव भवा अरे यह मेरे लिए नहीं भगवान के लिए थे राखो चलो अगरे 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 श्री लक्ष्मी विंगडेश्वस्वावन ना परिपूर्ना अग्रह पाकटा अक्षपलसित्य रस्तू मादर इंडिया जल्दी हो प्रसाद खतब हो जाएगा ए पेटू कहीका तेरी SI के एप्लिकेशन भगवान की चरणों में रखकर प्रार्थना करने आये थे हम और तू यहां कर प्रसाद के लाइन में खड़ा है बताओ हम भगवान के पास क्यों आते हैं अपने कश्टों को सुरिया तु एक काबिल और इमानदार सब इंस्पेक्टर बन कर एक सिंसिर ऑफिसर बन के नाम कमाओ यही मेरा सपना है दुनिया की हर मा अपने बेटी की सेफटी के लिए डॉक्टर एंजिनियर और सौटफवेर एंजिनियर बनाना चाहती है और एक तुम हो कि अपने बे मेरे पास एक बीवी एक बेटा और एक सूट केस है कानून की हिफाज़त के लिए कहीं भी जाना पड़े मैं तयार हूं कहीं भी रहना पड़े मैं तयार हूं गाट माइ पॉइंट अहा लक्ष Scorpie महालक्षमी मौा गाट सल्फी या नई गाड खरीद है क्या नई बड़ा ीअ इसेकेंड और ये क्या है ये गाड़ेश का मंदिर है यहां मूली के साहद प्लास्टिक की मुलती नयी गाड़ी मिलते यही पावर और इस मंदिर की वा बढ़म कौन मैं नहीं गाड़ी गनेश चौर चौर मेरे चैनले कर बढ़ गया पक्ड़ों से यह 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 मेरे गाड़ी हेलो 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 हे ब्रदर अरे वहां पुलीस वाले हैं इधर से चालो लेट से आगे पुलीस है लेट लेट कुछ से थाम के मुसीवत है यथ मेरे साठी के भी लगया ? पताफ। बाल तक दर केमा aircraft सीं जेले जेलें कि इय ये कर दो कि खंटावनी जताए इय येय ये ये अन्य ये मैं आ जोना कि के रहाँ रुक ना भाई! रुक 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 क्या रहे? उदर से रास्ता बंदा है, यहां से चलो, यहां से. लफ लफ मेरे पिछ आँ, मेरे पिछे. अर्य, बडे पुशके से तिकनन काली गरी थी है. तोड़ा पाली बिला दोगी? हाँ पियो नहाँ तुम्हारे बच्चे जीए मेरी अभी तक शादी नहीं हुई बस बखो अज़दी यह जल्दी यह जहां लिया अंदर जो यहां कोई प्रावलम नहीं है ठीक है आज आज़व जल्दी अरे वाँ गुमाते गुमाते बिल्कुल सही जगह पर लेकर आया है आज़ बेटा आओ चैर निकालो ज़ो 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 मेरा मुह के देग जाना सूर्य मुश्किल से दो चोर पकड़ के लाए है दो एपल जूस मगाई यह नहीं चाहिए यह सब क्या है सूर भाग रहे थे इसलिए यहां लेटा हम लोग दिन रात जूटी करके भी चोर नहीं पकड़ पाते और तुम पता नहीं क्या जादू करते हो चोर खुद पुलिस टेशन आ जाते मानना पड़ेगा तुम बहुत टैलेंटेड हो यह क्या टाइलेंट है सर देखते जाए जब ह अगर कुछ नहीं हो सकता तो यहां पे क्यूँ खड़े आई आप यूडिफाम उतार के अपने घर जाए डर कर काम करने वाला पुलिस नहीं होता जिसे देखकर क्रेमनल डर जाए वह है पुलिस जो चोर के लिए चोर, गुंडे के लिए गुंडा डौन के लिए डौन बन उसे कहते हैं पुलिस सर पर शेर, कंदे पर स्टार, कमर पर बेल्ट, हाथों में लाठी या गन रखकर, आरेन कोई वर्दी, पॉलिश की विशूस पहन कर, हर किसी को सेल्लिट क्यों करते हैं आप कोई फैशन शो करने वाले मॉडल नहीं है, पुलिस वाले हैं गुंड़, डॉन, विएपी, विविएपी, सेलिब्रेटी, पॉलिटिशन, चाहे कोई भी हो अगर कोई गुना करता है, तो उसे सजा दिला कर सुधारने की ताकत रखता है ओई पॉलिस, B for power, O for obedience, C for lawbending, I for intelligences, C for courtesy and E for excellency तास्टी मिनिक अपॉलिस, I will come and show the power of POLICE पलिस, I will show the power of polis, I will show the power of polis कह रहा था ना ना पार्टेकर की तरह इतना बड़ा डालाग तो बोल दिया वो भी पॉलिस के सामने अगर उन्होंने रिवर्स गेर लगा कर अपनी क्लास लगा दियो जी दो और सेलफी अपनी जिन्दगी तो चंड हो जाती मुझे आश्रा भी बताता हूं मुझे भी दोना सुन सेलफी हम दोनों आज पूरे टाइट हो चुके हैं अगर इस हालत में घर गए तो अपनी मदर इंडिया पैरागॉन लुनार की चपलों से हम दोनों की आर्ज ही उतारेगी इसलिए तू से फोन करके कोई ऐसी पट्टी पढ़ा दे कि आपका बेटा क्या हो गया सेलफी मैंने तुझे मारा तो मेरे प्रती तेरा प्यार कम हो गया गया है यह कैसे हो गया हमेशा तो फुली लोड़ेट गण की तरह तेरा बैलंस तो फुल रहता है ना फुल कराने के लिए यह मोबाईल की दुकान पर गया था दोसो रुपए का रिचार्ज कर अफ्री का दालाओ तो देड़ हजार का बैलनस दलवाओ तू तो तो देड़ सुर्क काई डालू अर पूछती क्या हो तेड़ हजार काई डालो और यह मेरा है हाँ so sweet thank you तो दाल दो ना क्या डालू अपना मोबाइल नमबर डालू ना तुम बो अशारारती हो वेट करो ना, चलत, बालन्स आया, मेरा अभी तक आया निच्च करो ना, हे भगवान, ने ट्रॉक बीजी होगा, आ जाएगा, मेरा बिजनेस कहरा आदमत करो, साइड में खड़े रो, साइड में आओ ना, ये लोकी थोड़ा तुमी से बात नहीं कर सती है, ये, अभी तक नह नहीं आया है, कहाना आ जाएगा, बैलन्स आया, देखो, एक घंटे पहले जो बैलन्स रलवाने आए थे, अभी तक वेट कर रहे हैं, तुमें इतनी जल्दी क्यों है, चुप-चाप साइड में खड़े रो, तौका बैलन्स आला, मट डलवा भई, नहीं आएगा, अज़ा सल्फी, बैलन्स आपनी नमबर पे डलवाया था ना, 944-835-576, रॉंग नमबर था, खुद रॉंग नमबर डालके मुझ पे इल्जाम लगा रहा है, ज्यादा खुझ लिये के तुझे, पीछे हो रही है, खुझाओ ना, ओए, क्या, शराफ़त से मेरे पैसे वापस करू जब दोंगा, निकल पैसे मिले मेरे, पैसे मिले किया तो उस रॉंग नमर पे फोन कर पैसे मांग लेता ना, कुझाओ, छुपचा फोन या है पालन खुझाल कर वापस पांग रहा है, घलो हैँ, रुद हलो है लो है वापस करूदो है, रॉन है छोटम उल्ड्सार शों द क्यानने अब स्कताली तो करने जो इसो को बाता ना अंडर सफर्द करता हां अज्थी पोन तो रिंक्र एपने जाए वह है सिए भी कि आत्मेस्ट रिंगाइा र इंड भाता होकें जुक्रोन यह थेख यह थे यह से उ circumstances यह तो वही रॉंग नंबर वाली है अब ही उसे मज़ा चगाता हूं अलो हालो कौन है यह दूसरों के पैसों से घंटों बाते करती रहती हो शरब नहीं तुझे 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 वही जिसने बैलेंस डाला है पड़ी चालाग हो दूसरे नंबर अब मेरी बात ध्या तो तेरी खोब बड़ी फोर्ट हूंगा क्या है पंद्रस हो का बैलेंस तरे लिए चोटा मोटा है ना लड़की के नंबर पर बैलेंस डलबाकर फ्रेंशिप करके लाव शॉफ बोलकर पार गार्डन में घूमने वाले रोड्रोमियों को मैं अच्छी तरह जानती हूं चु है एक बात सुनले अगर तो ने दो बारा फोन किया ना तो पुलिस कंटेंड कर दूंगी हाँ तो जागे कर देना मैरे बात पुलिस देखी है समझे हमें हमारे पैसे वापस चाहिए है नहीं दिया तो तिरा तंबर नियूस पेबर में छपुआ दूंगा कि ये इंटरनेश बाई फोन कार दिया उसने कटा नहीं बैलेंस कता मोगया अच्छा तो फिर से बैलेंस दला ना इतनी रात में धार्व मिल जाएगी लेकिन बैलेंस ना अच्छा तो फिर का मिलेगा बैलेंस स्रिफ्टिंग टू अपने अपने घर्व अटरेब लोग यहां क्यो पड़े है अटभी काई थे अर्व जबेकर गाडी नहीं चलाना चाहिए अटरेब लगी बोस्ट्रेव तुम तफिके यही लुडगे यह लुडग्या अटू लोग यहां क्यो सो रहा है भाई तारू पीकर पड़ा है और पियार मांग रहा है व मेरे फ्रेंड की गोद में सलामत है क्योंकि उसके एक्सिडेंट होगया और सर से खून निकल रहा है हाई Smita हलो दिव्या हमारी फेंड रमया का एक्सिडेंट हो गया है जाएदु से खून की ज़रूरत पड़ेगी तुमारा ब्लड गूप पॉजिटिव है है तो क्योंकि इनकेस ब्लड की ज़रूरत पड़ी तो मैं तुम्हें कॉल करूँगी शुर। कॉंसा उस्पितल है हलो Smita हलो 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 अफो बैटरी को भी खटम होना था सब्सक्राइब को अपना फोन देंगे सारी मोबाइल में बैलेंस नहीं है मेरे फोन में आप बात कर लो माँ को फोन करने के लिए बैलेंस नहीं था लड़की ने मांगा तो बेटा बैचारी गरीब लड़की है इसलिए अस्पताल है साइलेंस यह बैलन्स वाला भी ना और एक्स्क्यूज में सुस्टर अरे यह फोन क्यों नहीं उठा रही है ले लगा ले डॉक्टर नाराज वरें साइलेंस रही है मैं भी दॉक्टर हूं मैं भी नाराज वरहूं चलाट अगर थोड़ी पतली होती तो बड़ी सुन्दर लगती तो मैं भी निस्कॉल करूं कर्रेक्ट कर्णीत वह लैश्ड़ी तो मैंगरती समिता गुड मॉर्निंग दिव्या रात भर तुम्हारा फोन स्विच ओफ था किसी और नमबर से फोन नहीं कर सती थी अरे मैंने तुझे दूसरे नमबर से फोन किया था लेकिन तुने रिसीव ही नहीं किया कौन से नमबर से वो लास्ट नमबर 573 है देखना तो कर रात को दो समिता ने यहीं नमबर तो बताया था कौन होगा पूरी रात उसके लिए जाकते रहे दोसों से जादा बार मिस्कॉल दी होगी उसके बाद भी पलटके फोन नहीं किया तुम्हें फोन रखने का कोई हग नहीं है मेरे पैसे वापस देदो मेरा बाब करोड़ और यहीं है देड़ हजार वापस नहीं किया तो मेरी फैमिली सख पर आ जाएगी क्यों मेरा पैसा पैसा नहीं है क्या पैसे वापस दे दो तुम लोग लड़कों का मिस्यूस करना बंद करो और शराफत से मेरे पैसे वापस दो कोई पागर लगता है बालेंस समिता अभी चेक करते हूं और ये है अब एक पर फोन करके देखते हूं अलो अप्थू अरो फोन कहा है और मेरा मुबाइल कहा है भाई सुबह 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 बैलस्वाई नरगी का फोन है तुभी बात कर ले ना अधको उसने तुझे डाटा इसले डर लग रहा है दरता कोन अब है क्या है प्रॉब्लम में इसे हलो मैं हूं सर हां तो क्या करूं है वो बैलेंस वाली लड़की हां वही बैलेंस वापस कब दे रही हो हां दे दूंगी सर हां कब दोगी बतागी कहा ना है सिटी मॉल के पास आजाओ ओके है रात बर उसकी सुई नहीं देने पर रटकियो थी घब उनका मन होता है जब घर स्काइब जा कर ले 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 ना चांए तो जारे आ इक और अधाम करें तूभी मेरे साथ wal हो जाएगा अभी कुछ भी नहीं कह सकते हैं बताना मुश्किल है कि कब तक ठीक होगा आज मेरे भाई का जनम दिन है सोचा था आइसकेक खिलाओंगा पर यह आइस यू में हो सोचा था ड्रिंक्स लेगा पर रिप्स ले रहा है हर साल अंडरल वर्ड के लोग आइसकेक खाकर ड्रिंक्स पेकर डांस करकर जाते हैं लेकिन इस साल में नाज रहा हूँ भाई ब्रो का बड़्डे तो हो चुका है ना एक तु नालाइक कहीं का वो स्कूल की डेट अब बर्थ है यह रियल डेट अब बर्थ है जाओ आइसकेक लेकर आओ मेरे भाई का बड़्डे अभी और यही लेड़ेट करेंगे ठेयाँ लो डे आउस करो का हो ठेक से बताओ ना तब से बोल रही हो यहाugs वाह हो पूरे मॉल का चक्कर लगवा दिया सिटी मौल में आप कहा है मैं भी तो मौल में हूँ ए कहा हो तुम ठीक से बताओ न यहीं एंट्रेस पर हूँ, ग्राउन फ्लोर पर ग्राउन फ्लोर, अच्छा तुमारी ड्रेस का कलर क्या है वाइट ट्यूनिक विद पोलका डॉर्स एसकलेटर के पास खड़ी हूँ पिलर हेंट बैग है तुमारे पास हाँ है ना ओके ओके दिख गए, वहीं रुको मैं आता हूँ कहा था ना वहीं रहना, तो कहा अगायब हो गई यहीं पर तो हूँ, आपको पिलर दिखाई दे रहा है हाँ पिलर है फोन पे आप बात कर रही थी बालन्स मेरा नहीं, मेरे दोस्त का है, उसने मुझे भेजा है लेने के लिए ओके, लीजिये ने, कोई बात नहीं, रहने दीजिये आपने मेरे फ्रेंड की जान बचाई है, उसके लिए मैं आपकी शुक्र गजार हूँ, लीजिये फ्रेंड? वही, समिता, रामया ओ, वह लोग अरे, वन सेके ना हेलो, क्या रहे, वो मिली क्या? अच्छा सुन, यादे मैंने बताया था, यह वही लड़की है यार ए, कोई भी हमें क्या, तु पहले उससे पैसे ले अरे, नहीं यार क्यों नहीं? वह लड़की से पैसे वापस से में अच्छा लगता है मुझे अच्छा लगेगा, तु पैसे ले ए, सुनो, वह सामने है सुरी, वह मेरे फ्रेंड का फोन आगया था, बोलिए मैंने आपको बाद में बहुत ढूंडा वह क्यों? थांक्स बोलने के लिए एक्च्छली, मैंने भी आपको बहुत ढूंडा था ढूंडा था, क्यों? वह मैं कहीं तो पीटा था तुझे, लेकिन याद नहीं आ रहा है कहाँ जरा याद दिलाएंगे से? ए, ले चलो इसको घसीट के ले जाएगा मुझे ना मैं कुत्ते का पिल्ला हूँ ना भकरी का मेमना शेर का बेटा हूँ ए, शेर के बच्चे को पकड़के गाड़ी में डालो तारा जगणा यसे अड़िकी दीवजेसे, पहले रिसको पकड़ो लब का झाँ अचाँ भालो जजीवजेसे, लेसे लेसे आव! पाउनी दilah! पाँ ग़गप euा खिखनी पौ आवनी आवनीदा वाऊवनुव करेओगप अज़ lure आव! período क्ष्ड़ग ओ pé убийत designers हैँ है लो भाल समय खुर्ए जाओर के Aww हाँ थैड़ है व्राभग है अडिक pledge अँग खाय थasis भी जर हाँ प्रेट ऑफ वार बत कर दोत हऊ़ा है truly? वो मेरे सामने टिक नहीं पाएगा, उठा कर लाओ, ना उसा देखना चाहता हूँ हैलो, excuse me ऐसे के देख रहे हैं, सब लोग आपको ही देख रहे हैं हॉस्पिटल है, इतना कॉमन सेंस भी नहीं है कि शांती रखनी चाहिए आरम से बात करें ने, साइड में जाके, तुम चलो से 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 डॉक्टर ने आपको अरजिंटली अंदर बुलाया है किसी भूत प्रेट ने तुन नहीं पकड़ लिया अरे अरे जग्की, जग्की क्या हुआ, भाई, ओए इंग्जक्शन, क्या होगी है मेरे भाई को मिरेकल, अमेजिंग, हमने इतना ट्रीटमेंट किया, इसकी बॉड़ी ने जरा भी रेस्पॉन नहीं किया लेकिन अब मोबाईल फोन की तरह वाइब्रेट होता देखकर लग रहा है, जैसे यहां पर कोई वाइब्रेटर घूम रहा है इंग्जक्शन, ठीक से बता मेरे भाई को क्या हो रहा है, यह ऐसा क्यू कर रहा है अब मैं क्या कहूँ फॉर्बुला अफ गजनी के हिसाब से इसकी वाइब्रेशन से लगता है इसे कोमा में भेजने वाला वो महान व्यक्ति यहीं कहीं मेरे सामने इसकी तरीफ मत कर क्या वात है भाई बहुत टेंशन में हो मेरे भाई को मारने वाला आसपास है चलो ढूंडो उसे है तुनने मेरे भाई को मारा सब्बाइ को में तुनना नहीं में निमारा सब्ते atenção है थेक जी विलकुल देखते ही जान गड़ बाई चलता हो टकले अरे सुनिये तो पहले आप शान्त हो जाईए जिसने सेब दिया उसी ने आपके भाई को मारा है चलो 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 चली करो चलो फिलिप को भ्यादी खरावना था तो अच्छा भाई आप पतले हो जाओगे आपके है और श्राई याद चलो याद बिल में समाई है तू जादू किया है तूने दिल में समाई है तू दिल में समाई तू मेरे धड़कन में छाई तू मेरे सासों मेरे जीना लगे बिन तेरे जाने मेरे दिल की धड़कन कहती है ये क्या दिल में समाई तू मेरे धड़कन में छाई तू मेरे मुझको ये क्या हुआ तूने जो मुझको छुआ दिल ना ये समले जाना रे ये क्या कहानी होई तेरे दिवानी होई तू जो मैंने अपन माना रे दिवाना दे चला तेरे संग में जैसे ये रंग गया तेरे रंग में दिल में अर्मान मेरे जागे है जाने क्या दिल में समाया तू मेरे धड़कन में छाया तू मेरे ये धल्या ये आशीकी तुझसे मेरी खुशी तुझसे ही दुनिया है मेरे दिल भी है नाम तेरे जा भी है नाम तेरे है मेरा सब कुछ तेरा रे दिल अपना तेरे नाम करती हूँ मैं चान अपनी तेरे नाम करती हूँ साथ ना छोड़ोगे तम जान मेरी बोलो दिल में समाई तू मेरे धड़कन में छाई तू मेरे सासों में बस गया मेरे जीना लगे बुम तेरे जाने मेरे दिल की धड़कन कहती है ये क्या दिल में समाया तू मेरे धड़कन में छाया तू मेरे तुम्हारा प्यार सक्सेस होने में मेरे मोबाइल बैलेंस का भी हाथ है इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि तुम दुनों की लव इस्टोरी को एक टाइटिल दे दूख्या लव बैलेंस कैसा रहेगा और साथ में पंदरास रुपे नॉट रिफंडेबल की टेग लाइन पी टाल दे और भी अच्छा लगेगा यह भी ठीक है बुजुर्गों ने बिल्कुल सही कहा है फ्रेंड्स के साथ लवर हो या लवर्स के साथ फ्रेंड्स हो मुसीबत हमेशा फ इश्वनात जी सर नमस्कार सर नमस्कार सर क्या आपने इसे पहचाना नहीं मैंने नहीं पहचाना वो हमारे डिपार्टमेंट में थे न सर पुलिस ऑफिसर टाइगर प्रभाकर उनका बेटा है ताई सर तुम्हें देखकर ऐसा लगता है जैसे तुम्हरे पिता जी को ही दे हम बाद में मिलते हैं ठीक हैं अंगल हम लोग चले हां बाइ सर बाइए सर बाइ खिया है तो ये पुलिस ट्रेनिंग की बाद कहा से आई क्यों पुलिस बाला बनने के लिए पुलिस की स्टोरी परनी पड़ती है क्या वो बात नहीं है तुमकुई अच्छा काम नहीं कर सकत मेरे माता पिता का सपना है कि मैं पुलिस वाला बनू और उसे पूरा करना मेरी जिन्दगी का मकसद है लेकिन सूर्या अरे तुम पुलिस वाली की बीवी बनोगी क्या बिकार की बात कर रही हो हाँ पुलिस वाले से जाधा पुलिस की बीवी स्ट्रॉंग होती है तब जाके यज देविया शाम को चैनलेश के बाहर भाइ चलो अ अब यह के ट्विस्ट गया तेरे पापा को पुलिस के नान से नफरत है और इसका मकसद पुलिसमें भरती हो ना अब तू क्या करेगी और बनाऊंगी किसे बनाएगी अपने पापा को तेरे पापा नहीं माने तो तो इस तब तो कोई बात नहीं, आपको सुंदर लड़की चाहिए या पैसे वाली, देखे, मुझे एक अच्छी सी और प्यारी बहु चाहिए, वाट मदर इंडिया, लड़की दुनने का कारक्रम चल रहा है, एनिधिंग स्पेशल, बहुत स्पेशल है, तुम्हें हलाल करने का प्ल अरे तुम लोग चुप रहो, मैं अपनी बहु की तलाश कर रही हूँ, ये देखो, ये लड़की कैसी है, नाम है मन्जुला, इसका घर नहीं बंगला है, बी एस्ट के बाद लाग कर रही है, पांचे कड़ जमीन, पांचे कड़ खेत, अगर सब कुछ सही रहा, तो सब ते पाना, पीना, सोना, बस यही है इसके बाप का रोना, ऐसी लड़की घर लाओंगी तो जिंदगी भर रोना धोना पड़ेगा, सुनी, कोई अच्छी सी लड़की नहीं है, अच्छी तो है, मदर इंडिया, इन्हें अभी तक आपका टेस्ट समझ भी नहीं आया है, आप अं समझ में आया है, इसका देखो, क्या कहा है, तारीफ, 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 तो मैं करी चुका हूँ, पंडिया, मैंने कॉफे में गल्ती से चीनी डाल दी है, चलेगा ना, बिल्कुल चलेगा बहन जी, शुगर फ्री बिस्किट है ना, उसके साथ ही पीलूंगा, कोई लड़ दुर्गाश्री है, दुर्गाश्री, तब तो पक्का जिद्धी और जगडालू लड़की होगी है, ऐसी बहु नहीं चाहिए मुझे, ये दुगर तबाह कर देगी, कोई और लड़की दिखाए ना, पंडिजी, दिखाता हूँ, आंटी जी, आप जाके एक कॉफी और ला क्यों मैं पंडित ऐसे तारिफ के जाती है, हो गया सिलेक्शन, अच्छा है ना, जैसा आपने बताया, अच्छा कोई लड़की पसंद आई, दिखाए, बहन जी, आपके बहु के फोटो, फिर इसे बही जगडालू लड़की, सुन बेटा, मेरी एक बात मार, किसी लड़की से प्यार कर ले, उसे से तेरी शादी करवा दोंगी, प्यार, लगता है मेरा कमिशन कया, लगया बनाजी, मदर इंडिया, क्या, मुझे इस लड़की की फोटो देखकर ऐसा लग रहा है, कि इसमें आपकी बहु बनने की सारी कॉलिटी, मु जूनी पसंद करेंगे, आँटी, पंडिजी के लिए जरा खीर तो बना कर लाईए, सुनिये मुरली जी, एक लोता बेटा है, गाय की तरह सीधी मा है, अगर आपकी बेटी उस घर की बहु बन गई, तो रानी, रानी बनकर राज करेगी, मतलब लड़का कहीं का राजा है ग फोटो आज ही दिखाओगे, या शादी के बाद निकाल कर दिखाओगे, दिखाता हूँ, दिखाता हूँ, क्या पंडित जी एक फोटो नहीं मिल रहा है, उस लड़के की फोटो, एक लैप्टॉप भी नहीं है आपके पस, पापा, बोलो बेटी, लड़का ढूडने की यहां भी कमिशन गया, क्या बेटी कुछ तो लेहाज करो हमारे सामने प्यार की बाते करें यो, पदमा, देखे ना, वो लड़का कौन है बेटी, वही पापा, जब मैं किद्नाप हुई थी तब जिस लड़के ने मुझे पचाया था, वही पापा, यह तो बहुत अच्छी बात है बेटी, आप यह क्या बोल रहे हैं जी, ठीक ही तो कह रहा हूँ मैं, देखो, यह कौन है, क्या है, यह सब जाने बिना उसने इसकी जान और इजद बचाई, और अब यह उसे प्यार भी करती है, एक बात कहूं, मुझे यकीन है वो अपनी बेटी को बहुत खुश र पहले आप इस लड़के की फोटो तो देख लिजे, क्या हुआ देविया, सूर्या, मुझे तुमसे एक औरचन बात करनी है, मुझे भी तुम्हे एक गुड निउस देनी है, गुड निउस, वो क्या, पहले तुम बताओ, पोन पर नहीं, मिल कर बताओंगी, ओके, तुम भ हाई दर्शकों, मैं हूँ आपकी नंदिनी, और ये है आपका टीवी, दर्शकों, हर समय हमारी रक्षा करने वाले और कानून की रक्षा करने वाले पुलिस वालों के सम्मान के लिए हर साल अक्तुबर की 21 तारिक को पुलिस टे के नाम से मनाया जाता है, यही है आज का पुलिस वाले अच्छों के लिए अच्छे होते हैं, बुरों के लिए बुरे, जो गेट अप हर एक हीरो पर जमता है, वन और अनली पुलिस गेट अप, पहले तो ये गाउं में बहुत कम दिखाई देते थे, लेकिन आज कल हर जगे दिखते हैं, मैं अपने जिंदीगी मे पुलिस में केस किया था, मेरी जिंदीगी खराब हो गई है, पुलिस मामा बगड के ले जाते हैं, चलो उन से पूछते हैं, सर सर सर, पुलिस के बारे में आपके क्या राय है सर, मैं पुलिस के बारे में कोई भी बात नहीं करना चाता, सर सर, एक मिनिट सर, क्यों नहीं करन इसके बाद भी पुलिस डे मना रहे हैं आप लोग हलो क्यों सर आपका मतलब सारे पुलिस वाले बुरे होते हैं उनमें भी इमांदार लोग होते हैं जहर की बोतल में अगर थोड़ा सा शहद गिर भी जाए, फिर भी वो जहर ही रहता है आप चाहे माने या ना माने, सौ में से अस्ती प्रतिशत लोग पुलिस वालों से नफरत करते हैं और पुलिस में भरती होना, जिन लोगों का सपना होता है, वो सौ परसंट खरे लोग होते हैं मैंने ऐसे कई लोगों को देखा है, जो कहते हैं कि भले ही शमशान चला जाओंगा, लेकिन पुलिस टेशन नहीं जाओंगा बिना दिखे मदद करने वाला भगवान होता है, और हाथ पकड़कर मदद करने वाला पुलिस, मैंने तो यही सुना है दुनिया में सबसे ज्यादा क्राइम वाले देशों में हमारे ही देश का नाम सबसे उपर है, पता है कितने पुलिस ओफिसर है जो पुलिस डिपार्टमेंट जॉइन करके इमानदारी से अपनी ड्यूटी निभाते हैं और ना जाने कितने लोग हैं जो पुलिस ओफिसर की फोटो लगा कर पूजा करते हैं पता है आपको? मेरे पती भी पुलिस ऑफिसर थे और मेरा बेटा भी पुलिस बनेगा डौन नहीं अगर एक घंटे पुलिस अपना काम ना करे और चुपचा बैच जाये तब पता चलेगा एक घंटे में देश जलकर खाक हो जाएगा अगर पुलिस ने आम इंसान की परिशानियों को समझा होता ना तो लोग उनके बारे में बुरा ही क्यों बोलते लोगों में आप सबको शामिल मत कीजिए सर सबी लोगों के विचार आपकी तरह नहीं होते पुलिस वाले दिन रात अपने बीवी बच्चों से दूर रहकर काम करते हैं सर प्री में तो नहीं करते हैं ना हर मैंने पैसे भी तो मिलते हूं ने जो मुह में आये बखे जा रहे हैं ओहो क्या सोच कर आप जैसे इंसान को समझाने चलिया आई मत मारे गई थी मेरी अरे तो रोका किसने है जाईए ना बढ़ी आई मुझे समझाने वाली जाईए सुना नहीं जाईए अगर आपके कोई राय है उसे समाल कर जलदे सा सॉपताल लेकर जाओ अडिया बढाई ने मेरे भाई को मारने वाला और मेरे हाथ में सेव देने वाला भाई वो इस समय मेरी आखों के सामने ही है तो तुम लोग खड़े-खड़े क्या कर रहे हो जाओ और जाकर उसे पकड़ो भाई पांच मिनिट में मैं उसे आपके सामने लाके खड़ा कर दूँगा सीधी तरह बता सुबूत कहां है वरना तू बिना मौत के मारा चाहेगा है तो मुझे जान से मार दे और मरने के बाद कंफर्म भी कर लेना क्योंकि अगर कहीं मैं गलती से भी जिन्दा बच गया ना तो तू नहीं बचेगा साले आज तुझे छोड़ों बली मेरे भाई को आलेगा अले कर भाई को आलेगा अकल नहीं है ये मर गया तो पांच पुलिस ओफिसर्स पांच पुलिस चीटर्स एक एमेले एक डीसी और एक चीफ मिनिस्टर मैं तू सब लाइन से जेल की सलाकों के पीछे होंगे इस टकली के साथ रहना टॉचर से कम नहीं है इसके पापा को पुलिस पसंद नहीं है इसके पापा के लिए पुलिस वाला बनने का सपना नहीं छोड़ सकता अगर प्यार चाहिए तो पुलिस बनने का सपना भी छोड़ना पड़ेगा हमारा भी सेम डायलोग प्यार आपको छोड़कर ये भाग कर शादी नहीं करेगी तो सुन लो अपने बाब आपके सपनों का गला घुटकी ये भी अपनी नहीं जिंदगी नहीं बसा सकता तो ये भी समझ लो बाद में ऐसे सुशिल और सुन्दे लड़की इसे नहीं मिलेगी तो हमारे लड़के में क्या ख गटिया सोचे तो प्यार क्या तेरा मूँ भी कभी नहीं देखता तुम्हारे लिए इतने बड़े गिफ्ट की क्या जरू थी तुमने मुझ पर लगे हुए सारे के सारे केस खत्म कर दिये उसके बतले अगर तुमको गिफ्ट नहीं दोंगा तु है और किसको दोंगा मेरे अगर इस पर एलेक्शन में जीत कर लीडर बन गए न तो ऐसे पुर्णे काम तुम्हें और भी करने को मिलेंगे प्रभू की सेवा में ये भक्त सदा हादुर रहेगा इसका फोटो यहां क्या कर रहा है एसाई की पोस्ट के लिए इस केंडिडेट ने अपलाई किया है कल से ट्रेनिंग शुरू होगी तुम्हारा बंदा है तो देख लेंगे क्या देख लोगे मेरे भाई को इसी नहीं मा रहा है मुझसे बचकर भागता फिर रहा है ये आज मेरे को इसका एड्रेस पता चला आप छोड़ूंगा नहीं मैं इसे चलो रहे चलो चलो एक मिनट टेक मिरट बैठो टेंशन क्यों ले रहे हो अभी हाथ उठाओगे तो सब को परिशानी होगी एलेक्शन होने और तुम्हारे भाई के ठीक होने तक जरा संबल कर रहो इसे मेरे उपर छोड़ दो तुमको इसके बारे में ठीक से पता नहीं है पता है इसने मेरे आत्मियों को कितनी बार चक्मा दिया है तुझे पता है न जब वो मारता है तो करेंट करेंट लग जाता है तो आब हम क्या करें अरे भाई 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 पकड़ लिया पकड़ लिया पीट रहा है पीट रहा है पीट रहा है बहुत पीट रहा है अरे ये क्या अरे भाई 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 अरे सोरी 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 भाई हमारे हाथ से निकल के भाग गया तो मेरे आदमियों शुरू हो रही है, मेरे अंडर में, तुम जाओ, वो बच कर भाग जाएगा, काले गौडा के सामने, कुछ नहीं कर पाएगा वो 5.7, next, 6.1, next, 6.2, next, 46, next, remove this, next, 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 Surya, ये आया है, आया सर, Surya कोने, हाँ मैं हो, याँ आओ, सर बला रहे है, तुमारे पिताजी पुलिस आफिसर थे, हाँ सर, प्रभाकर नाम था, बाप हीरो हो तो बेटा हीरो बनता है, बाप सीम हो तो बेटा भी सीम बनता है, लेकिन पॉलिस बनना इतना आसान नहीं है, आउट, बहुत मक्कार आदमी है, इससे जरह बच के रहना, है, तुमारे रिजेक्ट हो गया, सर, सर वो एक ही स्टेप रह गया, सर, सर वो, है, आउट, यह क्या कर रहा है, तो और क्या करूँ, अगर मैं इस फार सेलेक्ट नहीं हो पाया, तो फिर कभी पुलिस में भढ़ती नहीं हो पाऊंगा, और फिर मैं अगले साल आवरेज भी हो जाऊंगा, इतना परशान मतो, तो इस सर जरूर सेलेक्ट हो जाएगा, लेकिन कैसे, जब तक काले गोड़ा जैसे लोग रहेंगे, हम पुलिस आफिसर कैसे बनेंगे, काले गोड़ा जैसे सो लोग भी कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे, यहां सेलेक्शन नहीं भी हुआ तो क्या पुलिस डिपार्टमेंट के किसी और ब्रैंच में नौकरी कर लेंगे। मदर इंडिया दवा टाइम पे ले रही हो न? वा सफ ठीक तई है न? मैं ठीक हूँ बिटा, तु भी ठीक है न? अरे मुझे कुछ नहीं होगा मा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ ये बता तेरी ट्रेइनिंग तो ठीक चल रही है ना तिग्रेट पिला मैं सिग्रेट नहीं पीता तो माचिस कहां से होगी भाई ए सुरिया ये शोर कैसा है अरे कुछ नहीं मा यहां पे किसी को जोर से भूख लगी है उसे खाना किला के तुम्हें फोन करता हूं अरे चल खाले खाने खाले गपफफफफफफफफफफफ दो बेच खाले जो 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 एके किसें सावें अ करन कर दो सकतया के लाक प्ला Summa लगाण्ट झाल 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 सूरिया ये सब क्या है ये क्या है कौन थे वो लोग क्या हुआ तुझे पतानी कौन थे ये लोग बिना मतलब जगडा करने लगे और ये फील्ड में नए हो क्या पुलिस बनने आया हूँ सर फील्ड में तो एंट्री भी नहीं हुई मेरी तो फिर ये लोग कौन थे पतानी कौन लोग थे सर दुश्मनी ऐसी ही होती है अचानक कोई भी हमला कर सकता है हमें हमेशा तयार रहना चाहिए वरना ये लोग किसी भी दिन को हमारी जिंदगी का आखरी दिन बना सकते हैं मैंने जिस दिन पुलिस बनने का फैसला किया था दुश्मनों को वेलकम बोल कर मौत को सेलिट करके उसी दिन से रेडी हो सर पुलिस में ये सिखाया जरूर जाता है कि कोई भी गलत काम मत करो लेकिन इस समाज को सुधारना इतना आसान काम भी नहीं है इसके बाद भी अगर तुम पुलिस में भरती हो ना चाहते हो तो आल दे बैस आगे बढ़ो तैसा ही लेक तैसाओ बैसके बाद आसाओ अजिए अज़ा अज़ा कर रहा है तो बड़े डायलोग मार रहा था कि ये काले गॉड़ा का वादा है कि आपके भाई को मारने वाले को देख लूँगा अब मैं क्या बोलू अरे अब फिजिकल एक्जाम पास हो गया तो पुलिस में बन जाएगा वो सिर्फ ट्रेनिंग से कोई पुलिस वाला नहीं बन जाता है वो पुलिस बने या ना बने उससे मुझे कोई मतलब नहीं सिर्फ बता उसकी फोटो पर हारकप डालेगा अरे से लेकर वोट डालने वाले दोगलों से डरने वाला इंसान नहीं हूं मैं मेरे लिए मेरा भाई सब कुछ है चाहे पक्षो या विपक्षो मेरा कोई कुछ नहीं बिगाव सकता एक-एक को पानी पिला दूँगा ये राजेंदर क्या चीज है सब को बता दूँगा भाई व में लेके कैंडिडेट हो तुम और पब्लिक प्लेस में हॉस्पिटल में इतना हंगामा कर रहे हो गुंडा गर्दी कर रहे हो तुम और कहते हो टिकेट दो आपको इस सब किसने बताए सर ये सब बिल्कुल जूट है पक्ष या विपक्ष तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड क्या खिए खिए नहीं था खिए टो तुम्हारा टे उल्टी नहीं घ्रार इनना है टो किसी नी जढ़िए इस ड्रुपे का बालस दल्वाय है तुम दोनों का अनेक्ष अड़े लग दैन्स के वजए से वाता ना इसले उन्हारा रहे तुम्हारा आज़ यार यार उस्थल मैंने कहा तरह चल बात कर तुम्हें वापस कर तो और वो पुराना बैलेंस मिलाकर पंजा सो दस रुपए हो गया है नहीं दे सकती हो तो बता दो गरीब समझ कर छोड़ दूगा मुझे बिखारी समझाए क्या बताओ कहा हो वहीं आकर तुम्हारे मुँपर पैसे मारूंगी टिटी मौल में हूँ आते सुमय मोटी को भी ले आना क्या क्या रहा था क्या बोली वो बोली आ रही है कहा है वो मोटी दीविया चल चौट मेरी फ्रेंड के फोन में बार बालेस तलवाते हो अखिर अपने आपको समझते क्या हो अरे यू ऐसी क्यों रियार है मैं देखती हूं रुक ना यह लो तुम्हारे पैसे मुझे दो अब हम दोनों के बीच कोई हिसा बाकी नहीं है और नहीं रिष्टा हेलो एवरी सक्सेसपूल जेंस ब्याइंड वन लेडी बैसो या उसके पूछ इसके पूछ इसके पूलिस वाले पसंद नहीं है बस यह ही इसकी प्रॉबलम है लेक्चर बंद बंद यह आपस इसक्रीम किलाता हूं चले शलो था था खाक यातियो अई स्पट्सvida sorry और गूंस तुम्हारी और तुम्हारी तुम्हारी और अित्त जा सोंग थे अर्रुम्हारी तुम्हारी बर देटी गे ज डिस्टर्फ होगी तंद सेंधा थेखान है। यहाँ के नहीं यहाँ हो इन्या। अच्छा हुआ फिर से वो दोनों एक हो गए है ना अगर तुम्हारा बॉइफ्रेंट पुलिस में होता तु क्या करती है मैं ना गले लगा कर किस करती और तुम मैं भी यही करती तो देर मत करो में रेडियो सुना तुम्हारे पापा जो बोलेंगे वह नहीं कर सकता है अगर अगरे वारे बाद बांनी हो तुम रहो वर्णा तुम जा सकती हो समझी तुमने कहा था पेजोप होंगी करोगी तो नॉक्ली ही चोड़ना हैं मैं इम्पोर्टेंट बंड़ना मेरे जाधा इंपोर्ण जाओ यहां से पुलीस वाले से रच है किसी कुली की बीवी बन जाओं हाँ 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 तुम जैसी तुम अपने आपको समझी किया हो जाओ यहां से बढ़ना जान ले लूंगा अब बगवान भी इने नहीं मिला सकता क्या हुआ बेटी तुमारी शादी के लिए लड़के के घरवाले नहीं मान रहे हैं क्या वो किसी और लड़की के साथ नहीं मा तो फिर तुम उसके लिए मना क्यों कर रही हो बेटी उसे पुलीस बनना है पाने पी लीजे, मेरी प्यार से स्यादा, उसके लिए वो लौकरी है, तो क्या बात है, वो लड़का अच्छा नहीं है, क्या, पदमा, तुम चांत रहो, मेरी बेटी ने जो फैस्दा लिया है, वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन मेरी बात तो, ये बता, मैं तुम्हारे लिए को समहलकर, एक सुनिये, आपके सवरों पे गिर गए, जुका है, पत्रों को युशा है, मेरा बैग लेके भागया, पकड़ा, आपको युशा पकड़ा, उसर प्त्र पैसे, चोर भागया सर, जलिए सर पूलिस ट्रशन में कंप्लेट कर देते हैं, क्यामला, प्लीस, कुछ नहीं होगा बापा आप एमत रखिए यही है सर चोड ओए दोर कहीं के कहां है पैसे कहां रखे हैं बता एक चोड वो ब्रीफ के चिनकर भागे सर चलो हमारे साथ तुम्हारे जैसे बाप रखे हैं निजो पर इंदाव लगा कर इन्हें से पुर रखे हैं सीधी तरह से बता दो वर्ना इवी वारूंगा यह अपने आप सब पठाऊ के और वर उस वाले सब भी रहे हैं सर शुरी कर्दित में नहीं कोचा तक्या तक्या नहीं सब नहीं कह रह इंस्पेक्टर मुकेश यह कौन है यह सर जिसने इनके ऑफिस से दस लाख रुपे चुराये है जूट है जूट है सर यह जो बोल रहे है वह जूट है सर बगवान के सब मैंने कुछ गलत नहीं किया सर मैं अपनी बीवी बच्चों की किसम खाकर कहता हूं सर मैं चूर नहीं मेरा नाब मुर्ली है सर इंस्पेक्टर छोड़ो इने मुर्टी साब आईए बैढ़ जाए अस धबनाने की कोई जरूत नहीं है थेंक यू सर इत्मिनान से मुझे पूरी बात बताईए लीजिए पानी पीजिए थेंक यू सर अब बताईए सच सच बताईए कि मामला क्या ह मेरा बैग यह बताईए उसके तुरंत बाद आपने पुलिस्टर्शन में आकर कंप्लेंड क्यों नहीं लिखाई इन्हें पुलीस पर भरोसा नहीं है सर कह रहते पुलिस्टर्शन जाने से कोई फायदा नहीं होगा मुरली जी जब यह घटना होई थी तो कितने बजे थे लगभाग बारा बजे थे सर आइसी हमारे पास कुछ क्रिमिनल्स के फोटो है क्या फोटो देखकर उसे पहचान सकते हैं पहचान लूगा सर देखिए इन मैंसे कोई है क्या नहीं है इन मैंसे कोई यह फोटो मैंसे किसी भी कोने में छुपा हो विदिन वन अवर उसे आपके सामने लाकर खड़ा कर दूंगा अरे हम लोगों की तो किसमत बतल गए यार बेट को शाकल खूम बसाद कराएंगे हलो आप कहा पर है जल्दी से घर आजाए हमारा बेटा अभी तक स्कुल से घर नहीं आया मुझे अपॉर्ट डर लग रहा है जी जल्दी से आजाए कहा है आप अरू कर दो कर दो कि खाएंगे परिष्ट कानल of फिर एंग। इंग होगज़ झाल इंग होगज़ प्रुबबबबबबबबब एंग इंग हैं एंग होगज़ दिन्जिजपा रीचाल कर व हाई भाई कर दो नए भाई कर रादा कर लो ऩो यह हुआ पो है अ कर दूरह बाई कर दो है कर दो बस्त थार कर दो ये सतल कर दो सबसे पहले तो इस चोर को अंतर करो एक्सिलेंट जॉब मिश्टर ओंकार अप्रिशेट यू थैंक यू सर सुनो मिश्टर बीस साल से अपने साथ काम कर रहा है इंसान पर शक करके तुमने उसकी कम्प्लेन कर दी शरम नहीं आती है तुम्हें राइटर सर इस प्रॉपर्टी फॉर्म पर सायन करवा कर पैसे दे कर भगाओ इससे यहां से ठीक है सर देखिए मुर्ली जी सब पुलिस वाले एक जैसे नहीं होते हैं खाना पीना और परिवार को छोड़कर अन्याय के खिलाब 24 घंटे काम करती है हमारे देश की यह पुलिस भले ही जान चली जाए लेकिन अपना काम पूरा किये बिना चेहन से नहीं सोते हैं हम लोग आपकी हिवासत के लिए हैं आगे से आप पुलिस पर भरोसा करेंगे तो आपके लिए भी अच्छा होगा और समाज के लिए भी यह क्या हो रहा ओमकार सर सुनाई नहीं देता तुम्हारा फोन कबसे बज़ रहा है अटेंड क्यों नहीं करते वो सर घर से वाइफ का फोन है बेटा स्कूल से अभी तक घर नहीं लोटा इसलिए अच्छा यह क्या हो ओमकार जाओ पहले जाकर अपने बेटें को डूड़ो ओके सर सर पुलिस वालों के बारे में मेरी सोच वाकी बहुत गलत थी सर आप बहुत ग्रेट है सर आपका आइसान मैं कभी नहीं बोल सकता सर मेरी काइंड ओफ यह सर इट्स ओपलिटा अरे पीटा स्कूल से तुम कहां चले गए थे कहां गए थे मम्मी कितनी परिशान है औ सर नमस्कार मेरा नमस्कार बच्चे की वेन खराब हो गए थी उसका ड्राइवर मेरा दोस्त है बाकी बच्चों को तो उसने दूसरी गाड़ी से भेज दिया लेकिन आपके घर पर लॉक लगा हुआ था सर इसने बताया कि आप यहां मिलेंगे तो इसे यहां लेकर आगिया तो यह होगा हां यह है यह लड़का उस दिन जब मैंने यह फोटो दिखाया था तो आपने मुझे मार मार कर अपने घर से भगा दिया था वो तब की बात थी जब मैंने बताया था कि यह पूलिस ओफिसर बनने वाला है युप चाप यह कच्रा उठा कर पौरण मेरे घर से तफा हो जाओ यही कहा था न आपने वह उस दिन की बात थी यह क्या पहले तो आप पुलिस के नाम से आग बबूला हो जाया करते ते ते शुलिए पंडित जी इस लड़के के बारे में आपने मुझ से उस दिन कहा था कि यह मेरी लड़की से शादी करने के लिए मरा जा रहा है यह उस दिन कहा था वो अपने प्यार से मेरी बेटी को पलकों पर बैठा कर रखेगा ऐसा कहा था ना पंडित जी यह उस दिन कहा था और आपने यह भी कहा था कि उसकी मा गाय जैसी है यह उस दिन कहा था तो आप मेरी बेटी ने जिसे पसंद किया था मैंने भी उसे ही पसंद किया है बिल्कुल गलत अब वो सिर्फ आपको पसंद है वो काथ है पुलीस पाले से रच है किसी कुली की बीबी बन जाओ तो मुझे मलसी काओ मुझे क्याफर नहीं समझे सर कौन है सुर्या जी है क्या वो बाहर गया हुआ है बस आता ही होगा आप अंदर आकर बैट जाएए सुर्या नहीं है अपने दोस्त के घर गया है आप कौन मेरे पती भी पुलिस ऑफिसर थे मेरा बेटा भी पुलिस वाला बनेगा डौन नहीं पुलिस का नाम सुनना भी जिसे पसंद नहीं है वो आदमी आज खुद एक पुलिस वाले के घर कैसे आ गया समझ में नहीं आ रहा है मुझे माफ कर दीजे मेडम पुलिस वालों को बारो में मेरी सोच बहुत गलत थी लेकिन आज उन्हीं पुलिस वालों की वज़े से मेरी सोच बदल चुकी है बहुत अच्छी बात है जो हमेशा ये बोलता है कि पुलिस वाले सर्फ दुख दर्द ही दे सकते हैं उसके मुझ से पुलिस वालों की इतनी तारिफ सुन करके बहुत खुशी हो रही है पर समझ में नहीं आया कि आप मेरे बेटी को ढूनते हुए घर तक क्यों आ गए बेटी की सिंदगी का सवाल है मेडम दो नफरत करने वाले लोगों के दिलों को मिलाने की आशा लेकर क्या हूं मेडम भगवान के लिए ना मत कहिएगा मेडम उन दोनों को सिर्फ आप ही एक कर सकती है मेडम बस आप ही एक कर सकती है ये इस चनम में तुम नहीं हो सकता जिस मान जा, मेरे बात सुन, सुर्या की लाइफ का एक ही मकसद है, और वो जो हासल करना चाहता है, वो उसे हासल करके ही रहेगा, अगर तू उसका साथ देगी, तो उसकी जिर्पे तेरी ही होगी, सोच कर देख, समिता, हार हो या जीत, वो मेरी अपनी होनी चाहिए, दूसरों के प्रशीत मुझे नहीं चाहिए, मुझे चाहिए, इस घर की बहु बनेगी, तो वो ही लड़की, मदर इंडिया, पहले ये खाना खालो, घर की बहु के बारे में, बाद में डिसाइड कर लेंगे, मैं नहीं खाऊंगी, आपको नहीं खाना तो मुझे भी नहीं खाना है, मादर इंडिया, जैसे लड़कों के लिए बुरी आदते ठीक नहीं होती, वैसे लड़कियों के लिए घमंड, यह लो, अब खाना खालो, ऐसा नहीं है, वैसा नहीं है, बेकार के बाद छोड़ो, पहले खाना खाओ, यह लो, खाओ, चलो जल्दी मुख लो, ला मैं खुद ख क्या हुआ रे, रो क्यों रहा है, जरा देना तो, हे, क्या हुआ तुझे, रो क्यों रहा है तो, क्या कहा, स्योसाइट, मेरे माबाप कितनी मेहनत करके, मुझे पुलिस ओफिसर बनाने का सपना देख रहे थे, देखनी हा, पुलिस डिपार्टमेंट में हो रहे हैं अन्या केने मेरे सपनों से दूर कर दिया पुलिश डपार्टमेंट में शाविल होने के लिए टेलेंट हैं दिमाग के शीरत नहीं है उन्हें तो पस चीज चाहिए पैसा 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 पापा माम मुझे मापकरना में आपका सप्ना पूरा नहीं कर सका मैं नाला हूं अब लोगों ने सारे टेस्ट पास कर लिये थे लेकिन आमारी पोश्ट को पुलिस डिपार्टमेंट के दलालों ने बीच दिया तुम्हारी माँ का सबना है तु बहुत बड़ा पुलिस ऑफिसर बने उनको इस बारे में कुछ बत बताना अपनी मा को कुछ मत बताना सुए या मां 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 क्या हुआ तुम्हें मां मां क्या हुआ मां आगे खुलो मां आप यहीं रुगिये पिर में जीने का रख हो सिला कम से लड़ने का कर फैसिला रख ले हिम्मत तूं कर ले कोशिश तूं अपनी हिम्मत से सब जीत दे और ये जीवनलग ने लूए लिएक्ट आपेंस्या ले दे देश्या लेक्ट अपनी हिम्मत से लिए एक साधना तू इस जीवन को अम्रित बना भाव ना दिलों की काम ना इनको तू जहर सामान ना तू है दिये की जलती जोदी बिखर गए सपनों के मोती उस आस की कर आराधना तुझको है हर गम से जीतना अब छटेगा हर गम का धुमा हर मुश्किल दूर होगी खुशिया भर पूर होगी अब तो फूलों समय के गाये जहाँ पुलिस के नाम पर कलंग था वो जो इनसान समास से डर कर सुसाइट कर सकता है वो पुलिस बनकर भी क्या कर लेता इतने क्रप्ट लोगों के बीच में सच्चाई के लिए सुसाइट करने से कुछ नहीं मिलेगा तो और क्या करें सर पहले कहते हैं यूद को आगया ना चाहिए यूद को आगया ना चाहिए और जब आगया आते हैं तो पीट पर वार करते हैं और कितने लोग इसी तरह सुसाइट करके मरते रहेंगे सर। हमारे नाम को काट कर, हमारे पोस्ट को बेचने वाला, वो एसे पी काले गोड़ा है। इसलिए हम उसे ऐसे ही नहीं छोड़ेंगे सर। तुम उसका कुछ नहीं कर सकते, पता है क्यों? क्योंकि वो भी पुलिस में है। अगर अपने गुस्टे पर काबू नहीं कर पाए, तो तुम लोग पुलिस तो नहीं बन पाओगे, क्रिमिनल ज़रूर बन जाओगे। तुम्हारी पुलिस की नौकरी किसी और को मिल रही है। उसे वापस पाने का तरीका सोचो तुम। ये देखो, इस साल जॉइन करने वाले कंडिडेट्स की लिस्ट, इसमें खास बात देखी, एक मार्क वाले किसी ने ट्रेनिंग अटेंड नहीं की। फिर भी, वो सब सेलेक्ट हो गया। सर, ये बात कमिश्टर को पता है। वो कैसे मानेंगे कि तुम सच बोल रहे हो। उसके लिए सबूत चाहिए सुर्या। येस। किसी भी तरह से रिश्वत के बात उन चार लोगों के मुझ से कुबूल करवालो। बाकी सब मैं समहल लूगा। सबूत। आत्मा राम नाम का एक आदमी है। उसके पास जाओ। तुम्हारा काम हो जाएगा। सार। थैंक यूू। वेलकम सार। कहा है सनी। वो देखिए सर आ रही है। हाई। कौन है ये। सनी कहा है। सनी की तब्यत खड़ाब हो गई तो वो नहीं आपाई सर। इसलिए सर एक के साथ एक बंपर आउफार। चुन्नी मुन्नी। जाकर एंजॉइ कीजिए सर। हाई। कम ओन गुल्स। कम ओन। इस बंप से खड़ा एंपन। अइड है। ये खड़ो सेर और भी काम होता बता ना नेक्स्ट विक मुझे अपने बाल कटवाने है काड़ोगे सर का फोन नमस्तर सर काउन सन्नी जी बोल रहा है क्या हाँ जी सर ये तो सर की आवाज नहीं है सर आप कौन सर मैं सहाब का असिस्टेंट है सहाब मीटिंग में बहुत बीजी है मुझे कहा है कि आपको फोन करके बता दूँ कि आपको नौकरी मिल गई है सर उससे पहले आपको ट्रेनिंग देने के लिए कि स्पेशल ऑफिसर आएंगा कल सुबर ठीक दस बजे भूत बंगले के पास आ जाई है गा सर अब आपको लेओ जिस समय अरे अरे लाल डाल लोट लिये थे उस समय तो कभी किसी ने ट्रेनिंग के बारे में बात नहीं की ती तो अभी क्यों बात कर रहे हो बताओ अरे नहीं सर फामेलिटी पूरी करनी है आप आके शकल दिखा के वाप से ले जाना के आएंगे ने सर ओके ओके आज आओँगा ओके और फिर बताता हूं कि तुम सारे लोगों के कपड़े देख कर ही लग रहा है कि तुम लोग पुलिस वाले हो लेकित यह कौन है तुम सब को पुलिस की ट्रेणिंग देने वाले स्पेशल ओफिसर टाइगर यह क्या है इसकी तो दाढ़ी है यह कैसा पुलिस ऑफिसर है तुम लोग को जल्दी से नौकरी मिल जाए इसलिए मनत मागी है ना अगर नहीं चाहिए तो बोलो साफ कर देता हो नहीं तुम लोग की अकल और समझदारी बहुत ही होपलेस है सॉरी मेरा मतलब हाई क्लास है इसलिए आप लोग को ट्रेणिंग देने के बजाए हमने टास्क देने का फैसला किया है यह थोड़ा अच्छा लग रहा है पहला राउंड क्या है सर आपकी फर्स नाइट है तब ही अंदेरे में मुह कहा है पिछवाड़ा कहा है कुछ समझ में नहीं आता है क्या सारी कि सारी अनर्जी खराब कर दी शुरू से स्टार्ट करता हूं शुरू से करोगे तो सुबता कहीं बैठे रह जाओगे आपको शर्म नहीं आ रहे यह फर्स नाइट है आज इतनी दूर क् ट्रिंट्रिंट्रिंट्रिंटップ इस कहा है सर आंड़ीडिव थ्लू पयुक्त अलिशर मेरे अर्मान completo मुझाइम मेरे अकेले में बहूत डारक्ता है में तुम्हें नेखलेस दूंगा, मान-जाौ बबी मुझा टॉली दिलाुगा फिल्म दिखाऊंगा एं इतनी देर से प्यार से समझा रहा हूं तो तु झाुजे समझ में नहीं लुका बता कैसी आ किंकी मेंन,MYN लो शुपर। शुपर। जार, क्या रा, यह दो जब को अख ऴैंश ? अब रुफ रही है दाडी छुपर यह अब कर समय इन लाइट बंग करने कर दो आप धाए पर दो उन और जान पाइल यह जान, सबस्क्राइब व्रॉफु बोड शुपरुपरु कौन था ये फोन पर माई जो मेरे सुहाग पर मुव मार रही है अरे नहीं जानेमन ड्यूटी है ड्यूटी इस माई फर्स वाइफ और तुम सेकंड वाइफ तो आप जाना ही पड़ेगा लेकिन तुम्हें चोड़ कर कैसे जाओ वो ही सोच रहा था जानेमन लेकिन प्राण न आपको बहुत सारा दहेज दिया था अगर जाना है तो पहले वह वापस करें तुम्हें चोड़ सकता हूं जानेमन लेकिन दहेज वापस नहीं कर सकता हूं कैसी बात किस रहा है क्यों सैर हमारा पफॉरमेंस अच्छा नहीं था पुलिस वाला होके दहेज की बात करता है शर चोड़ो ना उखेज चोड़ो ना लिए उखेज करता वे फ़ालन का समय आ गया है कमिशनर औफिस से फोन आया था मुझे अर्जेंट जाना होगा ऐसे समय में मुझे अकेला चोड़के चले जाओगे प्लीज तुम मत जाओ ना यह नहीं हो सकता सिर्फ इसी समय ही नहीं जब तुम प्रेगनेंट होगी मुझे दर्द हो रहा है मुझे दर्द हो रहा है मुझे दर्द हो रहा है कहकर चिला रही होगी तब भी नहीं रुकूं जलता हूं जान भाई भाई जी थांक्यू सुपर भाई बीबी इतनी असानी से छोड़ देगी नहीं छोड़ेगी तो भी जाना होगा डैट इस पुलिस अगर मान लो इतना सब समझाने के बाद भी बीबी नहीं मानी तो तब क्या करोगे बता हमारे लिए बीबी से जादा कर अब तोड़ता हूं तुम लोगों के हड़ी अच्छी थिना हमें तो कहा गया था स्पेशल टेनिंग है पसा कर शकल दिखानी है पर आप तो मार रहे हैं सर मुझे अर्जिंट कहीं जाना है छोड़ दोने साहरे राउंड को कैंसल करके लास्ट फटा-फट राउंड पर आत है ठीक है ना सर फटा-फट राउंड कोश्या नमबर वन पुलिस टेशन में कौन-कौन होता है पुलिस बढ़ने के लिए आपने कितनी रिश्वत दी है पाच लाग ऑप्शन बी दस लाग ऑप्शन सी पच्छीस लाग तुम्हारा टाइम निकल रहा है जल्दी बताओ वरना आउट हो जाओगे या टाइम इस गिटिंग अवर कम ऑन जल्दी बताओ सर इस दुनिया में मैंने अपने से जाधा बहला इंसान कहीं नहीं देखा लेकिन लगता है ये लोग मुझसे भी जाधा बहले लोग हैं ये लोग तो रिश्वत देके भी भूल गये हैं कोन कहता भूल गये छोटी-मोटी रखम नी दिये 25 लाग रुपय दिये तुम सब के सब जुट बोल रव क्या सबोत है कि तुम लोग ने 25 लाग रुपय दिये हैं हमने उसकी वीडियो शूटिंग करके रखी है चाहो तो आप भी देख लो ये 25 लाख रुपया है सर चाहे तु सारे पैसे ले लिजे सर बस इसे ऐसा ही बना दीजे सर मरना मेरी बी 25 लाख रुपय है किसी भी तरह मेरे भाई को एसाई बना दीजी सब का देख लिया हो तो यह भी तुम्हारा भाई मेरा भी भाई है ना अब किसी बात की चीज़ता मत करो है हम जो भी बोल रहे हैं वो वीडियो कैमरा में शूट हो रहा है अगर किसी की कोई डिमार्ण हो तो डारेट कमिशनर साहब को बोल दो लाइब बैठे है यह पूलिए गए नहीं कि अम लोगों ने आपको 25 लाग रोपे दिये सार क्या देना सार जिस पूलिशें ज्यादा कमाई होती हो मेरी डूडी वही पर लगा ना सार सर, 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 प्ली सर No, no, I can't believe it You have to believe this, सर, because we have proof ये क्या है, क्या है ये सथ? थीएटर में ब्लैक टिकट की तरह पुलीस की नौकरी बेच रहे हो तुम शर्म नहीं आती, ये शरीफ लड़के हैं इसलिए यहां आ गए अगर कहीं ये वीडियो मीडिया के हाथ लग जाती तो तुम सब नौकरी से हाथ हो बैठते पुलिस बनने की इच्छा लेकर हजारो नव यूवक मेहनत करके टेनिंग को पास करके जॉब सेलेक्शन लेटर का इंतजार करते हैं वो लोग सुसाइड लेटर लिख रहे हैं क्योंकि तुम्हारे जैसे लोग डिपार्टमेंट में हैं इसलिए तुम में और खुने में कोई फर्क नहीं है यूप अब हमारा भविश आपके हाथ में है सर हमें पुलिस के नौकरी मिलेगी ने सर मैंने तुम से कहा था ना कि उनके पास जाओगे तो न्याय ज़रूर मिलेगा अपनी पूरी सर्विस में मैंने उनके जैसा महान ओफिसर कभी नहीं देखा बिल्कुल सही कहा आपने मैंने भी अपनी सर्विस में ऐसा सिंसियर आफिसर कभी नहीं देखा हमने भी कभी नहीं देखा गलती हो गई गलती करने वाले को सजा मिलने ही चाहिए उन्हें चंदन का हार पहना कर सम्मान देना चाहिए जरूर देना चाहिए क्या है काले गोड़ा इन छोटे छोटे बच्चों के हाथों पकड़े गए तुम सुनो बच्चों इसने सोचा कि चलो थोड़े पैसे कमा लेता हो और S.I.K. जॉब को सेल कर दिया तो तुम उसका वीडियो शूट करके मेरे ही पास लेकर आ गए सर आप भी ये भी क्रिमिनल्स के लिए शेर की दहार, रोबदार पुलिस ओफिसर, कमिशनर संपत कुमार हलो, तुम सब इन्वेस्टिगेशन के लिए इतनी मिहनत करके ठक गए होगे जाओ, जाकर रेस्ट करो हलो, मुझे पहले ही पता था कि ऐसा भी कुछ हो सकता है इसलिए एक कॉपी बना कर उसे सेफ रख दिया है हम तो रेस्ट करेंगे ही, आप भी रेस्ट करने के लिए तयार है ना जेल में वेरी गुड सूरिया हैट्स ओफ यू, बहुत अच्छा काम किया है तुमने तुम्हारे पास जो वीडियो है उसे हम टेलिकास्ट कर देंगे उसके बाद देखना कि इन सब का क्या हाल होता है कुछ ने होगा सर क्यों नहीं होगा, तुम्हारे पास तो प्रूफ है ना सच तो ये है कि उससे में उसका मूँ बन करने के लिए मैंने ऐसी जूट बोल दिया था एक ही प्रूफ था मेरे पास, जो अब उन लोगों के पास है तुमने उससे जो जूट बोला, उससे उनकी नीन उड़ गई होगी वो लोग तुमें छोड़ेंगे नहीं सूरिया तुम कुछ दिनों तक किसी को भी दिखाई मत देना, कहीं छुप जाओ शिकारी कितना भी चाला को शेर उसे देख कर छुपता नहीं है सर वो जो भी चाहें कर लें, माई उन्हें नहीं छोड़ेंगे सूरिया, माजी, आप कैसी है? मैं ठीक हूँ बेटा रवी, माँ को समाल के घर ले जाओ, मैं थोड़ी दिर में बिल सेटल करके पहुँचता हूँ सूरिया, क्या है माँ? जल्दी आना बेटा ठीक है माँ? यह लीची, थैंक्यू मैडब, यह रहा मेरा बिल, क्लियर कर दीजे एस्क्यूज में, इन्वेस्टिकेशन प्यूरो, तो बरा नाम सूरिया है? आपके खिलाफ कंप्लेंट है, आप हमारे साथ चलिए, प्लीज इसे पहले यही लोग नमा डाले इसे, अरे बाप रे बाप, मुझे अस्तमा की बिमारी है, सर आपके लिए एक गुड न्यूज है, सर आपके भाई की बाडी में इंप्रूब्मेंट्स दिखाई दिये हैं, अच्छा, गुड, बेरी गुड, लेकिन साथ में बैड हो रहा है, उसमें कौन सा ट्रीट्मेंट काम कर रहा है, पता नहीं चल पा रहा है, कोई बात नहीं, किसी का ट्रीट्मेंट तो काम कर रहा है, ना इतनी मार पड़ी, कितना टॉर्शर भी गिया, लेकिन शिकन तक नहीं आई, रस्सी जल गई, पर बल नहीं गया, अपने बाप पर ही गया है, टाइसन सार, ये टाइसन हो या लोशन, इसमें मेरा मोशन खराब कर दिया, अब आप इसको मारेंगे या मैं मारू उसको अगर तुने नहीं बताया कि वो प्रूफ कहा है, तो हम तेरी जिन्दगी नरक से भी बत्तर कर देंगे, मेरे पास जो भी प्रूफ ता वो मैंने आपको दे दिया, अब मेरे पास कोई प्रूफ नहीं है, हम लोग कुझे काटू नजर आ रहे हैं क्या, तुने जो डीवीड यही प्रूफ दिया था न तुने, देख इसमें क्या चल रहा है, नैशनल जियोगराफी दिखा कर इसे प्रूफ बताता है, यह है प्रूफ प्रूफ कहाँ है, मैं सच बोल रहा हूं, सारे प्रूफ आपको दे दिया, मैंने जुट बोला था कि मेरे पास दूसरी कॉपी है, उस दिन वहां एक जुट बोला, और आज यहां दूसरा जुट बोल रहा है, इसको तो मैं आज नहीं छोड़ूँगा, इसको हम जितना फि पॉणो कि इसको पास की बूलवा-जूह-आपकोर अपॉग-पहर हो, क४्री वच्पि एक मुनध करता है, फ्रहित पनुट तरो कि dobr हों, मैं समर्के मैं सब्सक्ता है, मैं सब्सक्तरत कॉरव था है, मैं घर प्रच मुझर्णो करते मुझरू, इसको जोरी दान कर दो कर दो कर दो कर अज़ मुय हमाँ कर रिए आ और ल्याओ कर देब देए ग्याओ कर देख एंक पॉचिए आ थैण कर देफ ऑ्याओ कर देब एत कि एंक पॉचिए ऱान कर दो का दोचिए तैण पाख राख अगर तु टाइसन है तो मैं हूँ विलान, मालो इसको, जाड़ो तुझे पोलिस तो क्या, कार्पोरेशन में जाडू वाले की नोकरी भी नहीं मिलेगी गन भी तुमारी बुलेट भी तुमारी हिसाब भी तुम्हे ही देना है बाई विलेन, जरा गन दिखाना, सर यह दिखे गन, अकल नहीं है क्या विलेन विलेन है भी तुमारी भाले विलेन लाई विलेन विलेन I am good, I want oxygen Willen, Willen, you speak here? Let's go! Where are you guys? This man is here, but we are doing all of them. Let's go! Is you ready? I'm ready. Don't look for a fight. You're ready! You're ready! You're ready. Get out of here! I swear... I'll shoot you! Get out of here! You're ready! अगर हमारा वीडियो इनके पास नहीं है तो पिर कहा है और हमारे पास तो उसका इनके पास नहीं है तो यह जृ अबना फोन दो है जृ से लोगों का पूंकि चानवरों की शूटिंगी चालिस मिनट की वो शूटिंग हूगी उसके बाद मतलब प्रूफ उसी डीवीडी में है अगर मुझ पर भरोसा नहीं तो चारीस मिनट फॉरड़ करके खुदी देख लो है पहले उस डीवीडी को लेकर आउ हाँ है निकाल ले है है चला हम चलाहँ पाल इन मतलुकी करे ने कि देख लो इसे प्रेट लो इये से लगे तुमने बड़ी बहुत दूरी का काम किया है, जो इस मामले की असलियत मेरे सामने लेकर आए, I really appreciate you, आपके साथ अन्याय नहीं होने देंगे, देश को ऐसे नोजवानों की जरूरत है, पुलिश डिपार्टमेंट में आप लोगों को नोकरी जरूर मिलेगी, इस माई प्रॉम इस प्रकरण से संबंदित मुझरिमों को हिरासत में लेने का फोर्ट आदेश देती है, और सरकार से दर्ख्वास्त करती है कि उन्हें कड़ी से कड़ी सजा दीजाए, मैं कहा हूँ, आप कोमा में थे ब्रो, या ब्रो, मेरे भाई कहा है, ब्रो, लेट में बड़े भाई है और राइट में छोटे भाई है, और संटर में आप हो. भाई, भाई, क्या हुआ बाई, भाई, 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 किसने किया यह? जिस टाइसन ने आपको मारा था न, उसी ने आपके भाईयों को भी मारा है. वो कहां में देखा भाई सूर्या को पुलिस की नौकरी मिल गई है और साड़े दस बजे ड्यूटी जोइन कर रहा है और वो लड़की कहा है भाई आज इसकी शादी हो रही है साड़े दस बजे का महुरत निकला है बड़े होकर क्या बनना चाहते हो पुलिस मेरी बेटी दीव्या किड्नेप हो गई है हुआ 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 है हुआ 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 ह तो आखिर तो मुझे बचाने आ ही गए है तुम्हारे बाबा ने कंप्लेंड के इसलिए ड्यूटी पे आया हूं मतलब तु मेरे प्यार की वज़े से नहीं आये बड़ी आई प्यार करने वाली तु तु किसी और से शादी करने के लिए तयार बैठी थी यही है तेरा प्यार बुद्धू वो तो मेरी फ्रेंग समेधा की शादी है कौन वो मोटी